क्या नाम है आपका?
ममता गौतम।
ममता गौतम।
उनसे पैसा ले
अ, किसकी मृत्यु हुई है?
हमारे देवर का।
क्या नाम था?
अ, जितेंद्र।
कौन सा थाना लगता है आपका?
अ, mariyahu.
mariyahu लगता है। तो उनकी मृत्यु कहाँ हुई थी?
उनकी मृत्यु उधर खेत में हुई थी।
खेत में हुई थी।
हाँ।
क्या करने गए थे?
वो तो इधर से हमारा मुर्गी का धंधा है ना, तो उधर holi था उस दिन।
हम्म। अच्छा।
तो मुर्गा उर्गा कम पड़ा था, वो मुर्गा लेने गए थे।
holi के दिन हुई थी घटना?
हाँ, mariyahu बाजार गए।
हम्म, mariyahu बाजार में हुई थी।
हाँ, mariyahu बाजार से वापस जा रहे थे कि आ रहे थे, उसी टाइम हुआ था।
उसी टाइम हुआ था।
हाँ।
पोस्टमार्टम हो गया?
पोस्टमार्टम भी हो गया।
तो पोस्टमार्टम में पैसा वैसा लगा था?
पोस्टमार्टम में मेरे ससुर जी से बारह सौ रूपए लिए थे।
बारह सौ रुपये लिए थे।
हाँ।
हम्म।
और बारह सौ रूपए जो लिए सो लिए, आज तक रिपोर्ट नहीं मिला हम लोग को।
बारह सौ रुपये भी लिए और रिपोर्ट भी नहीं मिला।
नहीं मिला।
हम्म। प्रशासन मदद नहीं कर रही है आपकी?
कुछ नहीं कर रही है।
कुछ नहीं कर रही है।
जो करता तो मेरे घर पे आता तो हमको मालूम पड़ता ना।
हम्म।
हमको कुछ कुछ कोई आ ही नहीं रहा है।
आपके यहाँ कोई आया ही नहीं है?
नहीं आया।
हम्म।
सिर्फ दो दो तीन मीडिया वाले आए थे, ऐसा ही सब ले लेके जा रहे हैं, लेकिन कोई कुछ तो पता ही नहीं चल रहा है।
हम्म, मीडिया वाले आ रहे हैं, ले लेके जा रहे हैं, कुछ हो नहीं रहा है।
कुछ नहीं मालूम
और प्रशासन आपकी मदद नहीं कर रहा है।
अभी कुछ कहीं किया ही नहीं है, कुछ हो ही नहीं रहा है, तो मालूम हमको कैसे पड़ेगा।
हम्म। अच्छा, जिले पे एसपी साहब हैं अजय पाल शर्मा जी, क्या निवेदन करना चाहती हैं उनसे?
हम चाहते हैं हमारे देवर का हमको न्याय मिले और जो जो किए हैं उसको उसको हवालात के अंदर डाले।
हम्म। उसको हवालात के अंदर डाले। हम्म। हम्म।
और न्याय मिलना चाहिए। वो लोग को बंद करो, वो लोग को खोजो है किधर। आधा लोग पकड़े गए हैं, आधा लोग अभी छूटे हैं, घूम घूम रहे हैं, कौन किधर जा रहा है, कौन किधर जा रहा है, कौन क्या कर रहा है, कौन क्या क्या, क्या नहीं कर रहा है।
अच्छा, शक किसके ऊपर है आप लोगों का?
शक तो है, मेरे गांव का भी कोई है।
गांव का ही है, उसी के ऊपर शक है।
शक है।
हम्म। तो अरेस्ट हुआ है या अभी बाहर
अरेस्ट नहीं हुआ है। वो मेरी सास चिल्ला चिल्ला के बोलती है, मेरे देवर का भी जितेंद्र नाम है, उसका भी जितेंद्र नाम है।
हम्म।
जो आता है घुमा फिरा के एक ही नाम कर देता है।
हम्म।
बोलता है वो अपना ही नाम लेता है।
जो आपका देवर था जिसकी मृत्यु हुई है उनका नाम जितेंद्र था।
हाँ।
और जो लड़का उनके साथ कुछ गलत किया है उसका नाम भी जितेंद्र था।
हाँ, उसका भी नाम जितेंद्र है।
हम्म।
तो जो आता है प्रशासन वाला बोलता है वो अपना ही नाम लेता है।
हम्म।
अच्छा बताओ ये कि मरने के टाइम कोई अपना नाम लेता है क्या?
नहीं।
तो जो उसके साथ मरते हुए आदमी जो बोलता है वो सत्य बोलता है।
हम्म। हम्म। अच्छा, वो उनकी जो डेड बॉडी थी वो तुरंत जला दिए थे, दफनाए थे?
तो जो वो बोला, डेड बॉडी हम लोग चार दिन था, हम लोग बम्बई से आए उसके बाद जलाए।
चार दिन रखे हुए थे?
जलाई ना एगो गाड़ी
हम लोग खेत में गाड़ी अपने।
हम्म। अच्छा, अपने खेत में दफना दिए।
हाँ।
चार दिन के बाद?
हाँ।
पुलिस आपकी कोई मदद नहीं कर रही
अभी कल हम लोग कल holi holi से holi दिन holi के दिन हुआ था।
नहीं है।
हम्म।
अभी हम लोग कल उसका।
कितनी उम्र थी उनकी?
खेत में था पच्चीस साल।
शादी हुई थी?
हाँ।
बच्चे बच्चे हैं?
अरे वह लड़की,
एक बच्चा भी है, अभी एक साल भी शादी होके नहीं हुआ उसका।
हम्म। एक साल नहीं हुआ, एक बच्चा है।
अरे डेढ़ महीना का बच्चे भी बच्चा भी है।
हम्म।
अरे वह लड़की वाले रही ना।
पत्नी विधवा, बच्चे अनाथ। हम्म।
बच्चे हाँ, बे, बिना माँ बाप के बच्चे हो गए।
हम्म।
अभी वो लोग का क्या होगा?
हम्म।
अभी तक वो पकड़े नहीं गए हैं।
कोई हाँ नहीं, आधे लोग पकड़े हैं, वही आधे लोग नहीं पकड़े हैं।
फिलहाल आप देख सकते हैं ये जितेंद्र हैं जिसकी मृत्यु हुई है, उनकी भाभी हैं। इनका कहना है गांव के ही एक जितेंद्र नाम का लड़का जो उनके साथ में रहता था, वही कुछ उनके साथ में गलत किया है और अभी तक वो पुलिस के हिरासत में नहीं आया है। तो, अ, मैं योगी महाराज से कहना चाहता हूँ कि जैसे आए दिन तमाम जगह आप बाबा का बुलडोजर हर जगह चलवाते रहते हैं, ऐसे भ्रष्ट लोगों पे, अधिकारियों पे और जो ऐसे मुजरिम हैं उनको, उनके ऊपर आपका बुलडोजर कब गरजेगा और कब चलेगा। फिलहाल ऐसे हमारे न्यूज़ चैनल को आप देखते रहिए Sach ki oor Jaunpur. जय हिंद, जय भारत।